हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Kumar hero sir और आज मैं आप सब लोगों के लिए एक स्पेशल टेस्ट लेकर आया हूं, three dimensional geometry, जिसको आप शॉर्ट में 3D के नाम से जानते हैं और जिसको हिंदी में त्रिविमीय ज्यामिति बोलते हैं। इसमें आज मैं आप लोगों को objective Questions लेकर आया हूं, खास करके वो सारे सवाल जो है आपके सेंटअप एग्जाम 2021 में आ, पूछे गए थे। उन देखते हैं कि आप सब लोग उस सारे 3D के सवाल को आप बना पाते हैं कि नहीं, और अगर आप बना पाते हैं तो कितना आपका सही हो पाता है। ठीक है, तो आज हम सारे क्वेश्चन को लेकर आए हैं 2021 में जो भी आपका सेंटअप एग्जाम में 3D का सवाल पूछा गया था, उसी से रिलेटेड करके आपको अगर आप बनाने आ जाएगा तो समझिए कि आप आसानी से 2023 का एग्जाम में भी क्वेश्चन बना पाएंगे। तो चलिए हम आपको दिखाएंगे, एकदम प्रश्न सामने आपको दिखेगा और आप आंसर कमेंट कर दीजिएगा, हम आपको फिर बताएंगे पूरा एक्सप्लेन करके। तो देखिए, सबसे पहले हम आपको बता दें, ये रहा आपके पास पहला नंबर सवाल। ये पहला सवाल आप लोगों से पूछा गया था कि the direction cosines of the Z axis are, यानी जेड अक्ष की दिक को जाए क्या होता है। और ये एक तरह का सिंपल सा सवाल होता है जो हमें लगता है कि आपको याद ही होगा। तीन गो एक्सिस होता है, एक्स वाई जेड, ये तीनों एक्सिस में से कोई एक डायरेक्शन कोसाइन आप लोगों से पूछता है। और इसका हम तरीका बताए थे कि जेड वाला पूछे तो आपको पता होना चाहिए जेड का मान वन लिखना है, बाकी सब जीरो जीरो होगा। तो देखिए ओरिजिन तो ये होता नहीं है, ये एक्स एक्सिस रहता तो इसका होता, ये वाई वाला है और ये जेड वाला है, यानी ऑप्शन डी आप लोगों का करेक्ट आंसर था। ठीक है, तो जो लोग ऑप्शन नंबर डी बता रहे थे उन लोगों के लिए जोरदार तालियों का स्वागत किया जाए और <laughs> स्माइल करना तो आप लोगों को बनता है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट नंबर सवाल पर आते हैं। ये है आप लोग के सामने दूसरा नंबर सवाल, ये है the direction ratios of the straight line joining the points इतना एंड इतना आर। कह रहा है कि बिंदु इतना और इतना को मिलाने वाली सरल रेखा के दिक अनुपात क्या है। तो ये सिंपल सा यह भी सवाल है, डायरेक्शन रेशियो कैसे निकालते हैं। अगर दो गो बिंदु दिए हुए रहे तो आप डायरेक्शन रेशियो यानी दिक अनुपात कैसे निकालते हैं, जल्दी से आप बता सकते हैं। ये ऑप्शन आप लोग को नजर आ रहा होगा, इसके लिए आपको थोड़ा सा समय दे दिया जाए, 10 सेकेंड। इस 10 सेकेंड में आप लोग को इसका आंसर बता देना है, उसके बाद हम आपको पूरा बताएंगे डिटेल्स में। तो थोड़ा सा हम आपको हिंट दे देते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, इसका एक फॉर्मूला आपको यूज करना है। ठीक है, ऐसे आप कर सकते हैं, देखिएगा x two minus x one, y two minus y one और z two minus z one, ये होता है फॉर्मूला डायरेक्शन रेशियोज निकालने का। तो इस फॉर्मूला में बस आपको करना क्या है, मान बैठा देना है, इससे आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए बाद वाला में से पहले वाला घटा लीजिए, तो चार में से आपको दो घटाना है, तो ऐसे लिख दीजिए चार माइनस दो, छह माइनस तीन और आठ माइनस पांच। घटाएंगे तो ये दो आएगा और ये ये छह है, याद रखिएगा। छह में से तीन को घटाएंगे तो तीन और आठ में से पांच को घटाएंगे तो तीन। ये आपका करेक्ट आंसर कौन सा था? बिल्कुल बी नंबर आप लोग सही आंसर बता रहे थे। तो जोरदार स्माइल करना तो आप लोग को बनता है। और अभी तक जो लोग लाइक नहीं किए हैं, अगर ये दोनों सवाल का आंसर सही अभी तक दिए हैं तो लाइक जरूर कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। चलिए तो देखते हैं अगले नंबर सवाल की तरफ।
देखेंगे नेक्स्ट नंबर सवाल आप लोग के सामने में ये है, तीसरा नंबर सवाल कि if the direction cosines of two mutually perpendicular straight lines be A one B one C one and A two B two C two are, यानी यदि दो परस्पर लंब सरल रेखाओं की दिक को ज्याएं इतना और इतना है। यहाँ पर आपको बता दें कि यहाँ पर डायरेक्शन कोसाइन दिए हुए, ठीक है, A one B one C one हम लोग ऐसे बोलते थे डायरेक्शन रेशियोज ऑलवेज, लेकिन यहाँ पर दिया गया है उसके अकॉर्डिंग टू आपको चलना है। तो A one B one C one क्या है, तो डायरेक्शन कोसाइन दिया गया है, तो आपको बताना ये परस्पर लंबवत है, तो ये चारों ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट है। और ये एक सिंपल सा फॉर्मूला ही है, जैसा कि हमने आपको बताया था डायरेक्शन कोसाइन जो होता था एल वन एल टू, तो ऐसे लिखते थे L one L two M one M two और एन वन एन टू बराबर जीरो। अगर ये कंडीशन लागू होता है तो हम लोग बोलते हैं कि दो जो लाइन है वो परपेंडिकुलर है, लेकिन डायरेक्शन कोसाइन एल एम एन लिखते थे। लेकिन यहाँ पर डायरेक्शन कोसाइन को क्या किया है, A B C A one B one C one माना है, A two B two C two माना है, तो इसी के अकॉर्डिंग टू लिखना है, यानी पहला नंबर ही कंडीशन आप लोगों का करेक्ट हो जाएगा, A one A two plus B one B two plus C one C two बराबर जीरो। यहाँ देखिए यहाँ पर बराबर में वन दे दिया और ये ऐसा कोई कंडीशन तो हम आपको बताया भी नहीं है और नहीं होता है, ठीक है। तो ये रहा आप लोगों के सामने पहला ऑप्शन ही इसका करेक्ट था। उम्मीद है आप लोगों का आंसर सही आ रहा होगा, तो स्माइल करना तो बनता है। और बढ़ते हैं अगले नंबर सवाल, देखिएगा चौथा नंबर सवाल आप लोगों से पूछा गया था, direction ratios of straight line x minus alpha by two बराबर वाई माइनस बीटा बाई थ्री बराबर जेड माइनस गामा बटे तीन आर. मतलब क्या पूछ रहा है, डायरेक्शन रेशियोज यानी सरल रेखा इतना के दिक अनुपात है। दिक अनुपात तो बड़ा सस्ता है, जल्दी से बताइए तो ये कोई स्ट्रेट लाइन है यानी सरल रेखा है तो इसका दिक अनुपात क्या है, जल्दी से बताएंगे। दस सेकंड का समय आप लोग के सामने स्क्रीन पर दिख रहा होगा, जल्दी से बताएंगे इस सवाल का आंसर। और हाँ, अभी तक जो लोग लाइक उक नहीं किए जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका अपना यूट्यूब चैनल है तो आप लोग को लाइक तो करना बनता है, ठीक है। देखिए ये रहा, आप लोगों को बता दें कि डायरेक्शन को रेशियो किसको बोलते हैं, हम आपको बहुत बार बताते हैं कि डायरेक्शन रेशियो का मतलब होता है नीचे वाला, ये बटा वाला बटा वाला जो दिखाई दे रहा है ना, याद रखिएगा एक्स वाई जेड सीधा पहले रहना चाहिए, और जो बटा वाला होता है ना उसी को एबीसी का मान बोलते हैं, और एबीसी को ही तो दिक अनुपात कहा जाता है ना, ए बी सी यानी दो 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 तीन तीन आपका डायरेक्शन रेशियो है, यानी दिक अनुपात है, ठीक है। तो ये सब बेसिक अगर सारा बात अगर आप नहीं पढ़े हैं 3D तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके जरूर सब पढ़ लीजिएगा, छोटा छोटा बात है, बस आपको याद रहेगा, आसानी से ऑब्जेक्टिव सवाल क्लिक कर पाएंगे। देखिए नेक्स्ट सवाल आप लोगों के सामने में ये था पांचवा number, the equation of a straight line parallel to the line इतना, यानी कि एक लाइन दिया हुआ है, देखिए रेखा इतना के समांतर सरल रेखा का समीकरण है, मतलब ये एक रेखा आपको दे दिया गया है, ये चारों में से यानी जो ऑप्शन है ये चारों में से किस रेखा के पैरेलल है, ठीक है। चलिए देखते हैं आप लोग बना पाते हैं कि नहीं, इसके लिए आपको 10 सेकंड का समय दिया जाता है। 10 सेकंड के बाद हम आपको इसका आंसर बताएंगे। ये सब ज्यादा आपको समय नहीं लगने वाला है, देखिएगा आपको आंसर समझ में आ जाएगा।
जल्दी से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर है। The equation of a straight line, ये पैरेलल कह रहा था। याद रखिएगा पैरेलल में हम आपको बताए थे जब भी कोई लाइन दिया हुआ है उसके पैरेलल हो तो उसका रेशियो का अनुपात बराबर होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर तीन दिया हुआ है, छह दिया हुआ है और आठ दिया हुआ है, ये तीनों में से कौन सा है जिसका अनुपात बराबर। जैसे ऐसा हम आपको कंडीशन याद दिला दे, A one by A two, B one by B two और C one by C two, ये तीनों का अनुपात बराबर आना चाहिए। कहने का मतलब इसमें से A one B one C one ही पहला का है। और ये देखिए तीन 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 है, इस समय भाग देंगे तो बराबर तो आएगा नहीं, तो पहला आंसर तो ऐसे ही कट गया। दूसरा देखते हैं छः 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 है, सब में छः से भाग देंगे तो बराबर तो आएगा नहीं, दूसरा भी कट गया। तीसरा हमें लगता है सही है, देख लीजिए इसको अगर हम भाग दें तो तीन बट्टा नौ ऐसा भाग दे दीजिए, तीन बटा नौ, फिर छः बटा अठारह और आठ बटे चौबीस, इस सबको काटिएगा ना, तीन तिहाई नौ, देखिए छः तिरी अठारह, अठारह आठ तिरी चौबीस, तो सबका मान एक बटा तीन आएगा जो बराबर मान आ रहा है। तो इसका मतलब ये वाला जो ऑप्शन नंबर सी था वही आपका पैरेलल इक्वेशन का समीकरण, ठीक है, यानी कि समांतर रेखा। बस आपको एक बार और ऐसे भी याद रखिएगा कि तीन छः आठ है ना, इस सब में दो से तीन से चार से पाँच से कोई भी कांस्टेंट से आप गुना कर दीजिए तो वो सेम आना चाहिए, इसके जैसा आएगा। देखिए अगर हम इस सब में छः से गुना कर दें तो देखिए छः, सॉरी तीन से गुना कर दें तो तीन तिहाई नौ, छः तिरी अट्ठारह और आठ तिरी चौबीस सेम आ रहा था, तो ये आपका ऑप्शन सही, ठीक है। तो स्माइल करना तो बनता है अगर आप लोग का सही हुआ है तो। बढ़ते हैं अगले नंबर सवाल पर, देखेंगे छठा नंबर सवाल आप लोगों से पूछा गया था, इफ द लाइन इतना is parallel to the plane इतना। देखिएगा ध्यान से, ये जो एक लाइन है, लाइन का इक्वेशन है, ठीक है, और ये जो है पैरेलल है इस प्लेन के, प्लेन मतलब तल के पैरेलल है, तो आपको बताना है चारों ऑप्शन में से कौन सा सही है। हिंदी में देखेंगे, यदि रेखा इतना तल इतना के समांतर है तो कौन सा ऑप्शन है। इसके लिए आपको मिलता है पंद्रह सेकंड का समय। देखते हैं कि आप सब लोग सही आंसर दे पाते हैं या नहीं। पंद्रह सेकेंड। और हाँ, जो लोग अभी तक लाइक नहीं किए जल्दी से लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। एक बार कमेंट करके भी आप हमें बताइएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करिएगा। देखिए हम आपको एक बात याद दिला दें कि एक रेखा और जब प्लेन हम आपको बताए थे कि अगर वो पैरेलल कहे तो समझिएगा वो आपको लगाना है परपेंडिकुलर वाला कंडीशन, उल्टा याद करिए हम आपको ऐसे बताते कि एक कोई प्लेन है और अगर मान लीजिए कोई लाइन है और इसके पैरेलल है, है ना पैरेलल, तो याद रखिएगा ये परपेंडिकुलर वाला आपको कंडीशन लगाना है, ठीक है, परपेंडिकुलर। तो सोचिए यहाँ पर ये ए वन है, ये बी वन है और ये सी वन है, इसमें ये ए टू है, ये बी टू है और ये सी टू है। तो परपेंडिकुलर वाला में कंडीशन आप सब लोग को याद होना चाहिए। हम बताए थे A one A two plus B one B two plus C one C two किसके बराबर होता है, जी, जीरो के बराबर होता है। तो यहाँ पर देख लीजिए ए वन बी टू यही वाला आएगा, तीन में इससे गुना करेंगे तो तीन गुने टू ए प्लस दो गुने बी और प्लस एक गुने सी बराबर जीरो। इसको कैलकुलेट करिएगा तो आपका आंसर आएगा सिक्स ए प्लस में टू बी प्लस सी बराबर जीरो, यही आपका फाइनल आंसर आएगा। तो आप बता सकते हैं आपका आंसर कौन सा करेक्ट है। देख लीजिए six A plus two B plus C, आपका ऑप्शन नंबर जो है सी नंबर ही करेक्ट था। ठीक है, यहाँ पे देखिए दस के बराबर तो होता नहीं है, ये एक के बराबर तो होगा नहीं, जब भी होगा जीरो के बराबर होगा, तो दो ऑप्शन तो ऐसे ही गया था। और यहाँ पर two A plus B plus C लिखा था, जो कि इसमें इसे गुना करेंगे तो तीन दूना छह होगा। ठीक है, तो बिल्कुल सही आंसर दे रहे थे ना आप लोग, तो ये आप लोग का ऑप्शन नंबर सी थी, सही था। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट नंबर सवाल पर। ये है आपका सातवां नंबर सवाल आप लोगों से पूछा गया था, द स्ट्रेट लाइन एक्स बटा थ्री बराबर वाई बटे फाइव बराबर जेड बटे seven is perpendicular to which of the following planes, यानी कि ये जो स्ट्रेट लाइन है ये किस प्लेन पर लंबवत है। यह देखिए सरल रेखा इतना निम्नलिखित में से किस तल पर लंब है, आपको बताना। जैसे एक प्लेन ये लाइन दिया हुआ है और ये चार में से चारों ये प्लेन का इक्वेशन है, दोनों में से आपको बताना किस पर ये लंब है। तो बस कंडीशन आपको याद होना चाहिए, लाइन और प्लेन अगर लंब है तो थोड़ा सा उल्टा कंडीशन लगाना होता है, याद रखना है आप लोग को। तो इसका सही आंसर देने का आप लोग प्रयास करिए, दस सेकंड का समय आप लोग के सामने मिलता है। बस आपको याद रखना है रेखा और प्लेन अगर समांतर का है तो आपको लंब वाला कंडीशन लगाना है, अगर लंब का है तो समांतर वाला कंडीशन लगाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, देखिएगा ध्यान से, यहाँ पर क्या कर रहा है, लंब कर रहा है ना, परपेंडिकुलर कर रहा है। ये जो लाइन है ये प्लेन पर परपेंडिकुलर, तो परपेंडिकुलर है यानी कि समांतर वाला आपको लगाना है। यहाँ पे एक सेकेंड, क्वेश्चन में गड़बड़ी तो नहीं ना है। चलिए तो चलिए यहाँ पर जल्दी से बताइए कौन सा है, क्वेश्चन में तो गड़बड़ी नहीं है, कोई ना कोई तो ऑप्शन होगा ही होगा। तो इसमें आपको करना क्या है, इसका अनुपात आपको देखना है। पैरेलल याद रखिए, परपेंडिकुलर है तो आपको पैरेलल यानी कि समांतर वाला कंडीशन लगाना है। तो किसका अनुपात बराबर आएगा, तीन पांच सात है ना, इसमें देख लीजिए तीन ये सात कर दिया तो ये तो ऐसी लटपटा गया बेचारा। और देखिए तीन पांच सात, यही तो इसका इसका अनुपात हमें लगता है बराबर आएगा। देखिए इसका तीन और इसका तीन, इसका पांच, इसका पांच और इसका क्या है सात है, सात है, सबका काटेंगे तो क्या बार में कटेगा एक, यानी सबका अनुपात बराबर आएगा, इसका नहीं आएगा। देखिए सेवन फाइव थ्री है, यहाँ देखिए थ्री फाइव से उल्टा कर दिया तो ये तो गया, या एक से एक एक रहेगा तो ये तो होगा नहीं। तो यानी कि आपका करेक्ट आंसर कौन सा था, देखिए इसका ऑप्शन नंबर बी जो है वह करेक्ट था। मार्कर को चेंज करके बता देते हैं। देखिए ये बस इतना ही आपको याद रखना है। जब हम आपको कई बार बताए भी थे कि रेखा और अगर तल अगर समांतर का है तो लंब लगाइएगा, अगर लंब कहते हैं, यहाँ पर लंब कह रहा था तो आपको समांतर वाला कंडीशन चेक करना था, ये अनुपात बराबर होना चाहिए। तो ये चारों में से इसी का अनुपात जो है बराबर आपको देखने को मिल रहा था, इसलिए आपका सेवन का बी नंबर सही था। आप लोगों का आंसर सही आया होगा और कुछ लोग कंफ्यूज जरूर हुए होंगे। तो चलिए नेक्स्ट नंबर सवाल पर आते हैं। ये है आपका आठवां नंबर सवाल, the direction ratios of the normal to the plane इतना आर, तल इतना पर अभिलंब के दिक अनुपात है। ये बड़ा सस्ता सा सवाल है, इस सवाल का आंसर आप अगर आप लोग गलत करते हैं तो बड़ा दिक्कत वाली बात है, ठीक है। इस सवाल का आंसर आप सब लोग सही दीजिएगा। चलिए पांच सेकेंड, ये तो देखते ही आप आंसर टिक कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। फिर भी आप लोगों को पांच सेकेंड, इस, इसमें सब लोग कमेंट करिए। देखिए हम आपको बता दें यहाँ के डायरेक्शन रेशियो निकालना है, तो आपको बताया था कि डायरेक्शन रेशियो क्या होता है, एबीसी का मान बोलते हैं, तो यहाँ पर ए का मान है, ये बी का मान है और ये सी का मान है, तो दो तीन चार, बस दो तीन चार पहला ऑप्शन ही सही था। और ये तो डी का मान, हमको डी का बोलते हैं ना, डायरेक्शन रेशियो किसको बोलते हैं, एबीसी को, है ना। और एबीसी का मान आपको बता देना था, तो एबीसी का मान यहाँ दो तीन चार, पहला ऑप्शन ही आप लोगों का करेक्ट था, ठीक है। तो इस सवाल का तो आंसर सभी लोग सही दिए थे, तो आप लोगों को जोरदार स्माइल करना बनता है। और अभी तक जो लोग लाइक उक नहीं किए जल्दी से लाइक कर दीजिए। चलते बढ़ते हैं अगले नंबर सवाल पर। ये रहा आप लोग के सामने में नाइन नंबर सवाल, the equation of a plane parallel to the plane इतना ईच, यानी z बराबर जीरो एक प्लेन है, ठीक है, इसके पैरेलल प्लेन का इक्वेशन बताना, यानी तल z बराबर जीरो के समांतर एक तल का समीकरण बताइए। और ये भी एक सस्ता सा समीकरण ही है, हम आपको कई बार बताए थे। इसमें एक नोट्स नोट करके लास्ट में, सबसे लास्ट वीडियो जो बताए थे, हाल फिलहाल में ही आपको हम 3D पढ़ाए हैं, उसमें अगर आप देखेंगे तो आपको ये सारा चीज देखने को मिला जरूर होगा कि z बराबर जीरो है इसके पैरेलल, याद रखिएगा पैरेलल कहने का मतलब इसका इसी के जैसा z बराबर जीरो है, याद रखिए z बराबर जीरो के पैरेलल होता है z बराबर कांस्टेंट, याद रखेंगे, यानी y बराबर अगर जीरो होता है तो y बराबर कांस्टेंट, x बराबर जीरो होता है तो x बराबर कांस्टेंट, अगर पैरेलल का है तो आपको उसको कांस्टेंट लगा देना। कांस्टेंट कहने का मतलब कोई भी नंबर हो सकता है, zero one two three four minus two minus three ऐसा करके। तो यहाँ पर देखिए आपको z बराबर ही कुछ लाना है, तो यहाँ x बराबर कह रहा था तो गया, x y बराबर कह रहा था गया, यही तो है आपका ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट है, क्योंकि z बराबर वन जो है, देखिए z बराबर जीरो जो है और z बराबर वन ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल यानी कि समांतर, ठीक है। अगर यही यहाँ पर z बराबर जीरो ना रखे y बराबर कहता तो आपका ऑप्शन बी हो जाता, यहाँ x बराबर जीरो रहता तो ऑप्शन ए हो जाता। तो एक नंबर आप लोग गड़बड़ाइएगा नहीं, यही से छोटा छोटा बात आपको याद रखना। अगले सवाल पर सही हुआ है ना, तो लाइक सर जल्दी से करिए और स्माइल करना तो आप लोग बनता है, तो जल्दी से सभी लोग एक बार स्माइल करिए तो अगले सवाल पर आ जाएंगे। सभी लोग एक बार स्माइल करिए और अगले सवाल पर आते हैं। ये रहा आप लोग के सामने में दसवां नंबर सवाल देखेंगे। The intercept made by the plane x plus two y plus three z बराबर twelve on the x y and z axes are, मतलब तल इतना द्वारा एक्स वाई तथा जेड अक्षों पर काटे गए अंतःखंड है। और ये अंतक बताए थे समतल का अंतःखंड रूप में प्लेन समीकरण क्या होता है ये पता रहेगा तो जल्दी से आप निकाल सकते हैं, ठीक है।
तो एक सेकेंड हम हिंट दे देते हैं आपको, थोड़ा सा याद कर लीजिए, एक्स बटा ए, वाई बटा बी, जेड बटा सी बराबर वन, ये होता है अंतःखंड रूप में समतल का समीकरण। और इसके देखिए यहाँ पर जो समीकरण दिया हुआ ये है, ठीक है, और इसको आपको लाना है इस फॉर्म में, और तब जाके ये जो बटा वाला बटा वाला मान होगा ना, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरसेप्ट फॉर्म में आ, समीकरण, समतल का समीकरण बोलते हैं। तो आपको एबीसी का मान बस बता देना। देखिए इसको आपको करिएगा क्या, एक सेकंड मार्कर को चेंज कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले आपको लिखना है x plus two y plus three z बराबर बारह। आप सब में बारह से भाग दे दीजिए क्योंकि आपको बराबर के बाद एक लाना है। तो एक्स बटे बारह, इसमें दो वाई बटे बारह और थ्री जेड बटे बारह और बराबर के बाद एक आ जाएगा। इसको काटेंगे तो आप समझ पा रहे होंगे ना, एक्स बटे बारह, वाई बटे छः दूनी बारह प्लस जेड बटे तीन चौके बारह, यानी कि तो ये जो बटा में आपको दिखाई दे रहा है ना, अगर माइनस में रहे कहीं पे तो माइनस में लिखिएगा, प्लस में रहे तो प्लस में। तो यहाँ पर बारह छः चार, तो बारह छः चार पहला तो ऐसे ही गया, बारह छः चार दूसरा ऑप्शन आप लोगों का करेक्ट है। यहाँ पे चार छः आठ तो कोई चांस ही नहीं बनता है, तो यानी कि आप लोगों का बी नंबर सही था। तो इस तरह के दो नंबर के सवाल भी इसी साल भी पूछा गया था कि कैसे इसका इंटरसेप्ट फॉर्म में आप बदलिए, चाहे इंटरसेप्ट फॉर्म दिया हुआ रहता है तो प्लेन का समीकरण निकालिए, ठीक है। ये अंतःखंड रूप में समतल का समीकरण आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक ना। तो बढ़ते हैं, सही हुआ है ना, तो बढ़ते हैं अगले नंबर सवाल पर। ये रहा आप लोग के सामने में ग्यारह नंबर सवाल, देखिएगा, the intercepts made by the plane इतना on the X Y Z axis respectively are. ये तो ये भी सवाल वैसा ही है। तल वेक्टर आर डॉट, ये बस वेक्टर फॉर्म में दे दिया गया, four i minus five j minus two k बराबर चालीस द्वारा एक्स वाई जेड अक्षों पर काटे गए बनाए गए अंतःखंड क्रमशः है। चलिए ये सवाल भी तो वैसा ही है, बस आपको करना है क्या, ये जो वेक्टर फॉर्म में लिखा गया ना, इसको आप कार्तीय रूप में लिख दीजिए। तो कार्तीय रूप में हम आपको बताया था कि आई जे के के जगह एक्स वाई जेड रखना है, यानी कि ये समीकरण बन जाएगा four x minus five y minus two z बराबर चालीस। अब आप बता दीजिए, इसको बनाकर आपको जल्दी से बता देना है, सेम लाइक जैसा अभी हम आपको पिछला वाला सवाल बताए थे। तो आपको करना क्या है, पहले चालीस से भाग दे देना है। तो चलिए चालीस से भाग दे देते हैं, उसके लिए मार्कर चेंज कर लेते हैं और आप लोग जल्दी से कमेंट करिए। फोर एक्स बट्टे चालीस, फाइव वाई बट्टे चालीस माइनस टू जेड बट्टे चालीस बराबर वन। इसको थोड़ा सा काट दीजिए, तो ये तो चार से कटेगा भाई दस बार में, तो लिखते हैं डायरेक्ट एक्स बटे दस। और याद रखिए यहाँ जो माइनस है ना तो आपको नीचे लिख देना है वाई बटे ये आठ पच्चीस चालीस होगा ना, तो माइनस आठ, ये भी माइनस है तो यानी कि जेड बटे लिखिएगा माइनस में बीस, आप बराबर के बाद एक। तो सोच लीजिए आपका करेक्ट आंसर कौन सा होगा, यहाँ पर चार था ना, हाँ तो कटेगा दस माइनस आठ और माइनस बीस आपका आंसर आएगा, दस माइनस आठ माइनस बीस, बी नंबर आप लोगों का राइट आंसर हो। तो सबसे पहले आपको ये बस इतना ही याद रखना है कि प्लेन का अंतःखंड रूप में समीकरण ये होता है, तो इस फॉर्म में आपको कन्वर्ट कर देना है, और अगर जो कन्वर्ट हो जाए तो बटा वाला बटा वाला बटा वाला को हम ए, क्या बोलते हैं, अंतःखंड रूप में समीकरण, यानी कि जो अंतःखंड ये वाला जो पूछ रहा था एबीसी का मान सीधा समझिए ना आपको निकाल देना, ठीक है।
तो सही हो रहा था ना आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी आप लोग का करेक्ट था। अब नेक्स्ट नंबर सवाल पर बढ़ते हैं। ये आप लोगों के सामने में पूछा गया था बारहवां नंबर सवाल, the distance of the plane इतना फ्रॉम द पॉइंट इतना आर, बिंदु इतना से तल इतना की दूरी है। ये आपको ऑप्शन नजर आ रहा होगा, इसको थोड़ा सा आपको बनाना पड़ेगा। इसके लिए अगर आपको फॉर्मूला याद है तभी आप बना पाएंगे। एक बिंदु से एक तल के बीच की दूरी का फॉर्मूला हम आपको बताए थे, थोड़ा सा हम आपको याद भी दिला देते हैं। फॉर्मूला एक बार अगर याद हो जाए तो, तो काम आपका बन जाएगा। डी बराबर, देखिए फॉर्मूला बताया गया था A X one plus B Y one plus C Z one minus D और बटा में root under A square plus B square plus C square. ये एक फॉर्मूला है जो आपको कभी भी पॉइंट से और तल के बीच दूरी पूछे, मतलब एक पॉइंट से और एक प्लेन के बीच की दूरी पूछे तो लगाइएगा। तो सबसे पहले हम आपको एगो बात याद दिला दें, ये जो आपको प्लेन दिखाई दे रहा है ना, इस प्लेन को पहले आपको डी को ना राइट साइड भेज देना। डी को कहाँ भेज देना है? राइट साइड। तो देखिए यहाँ पर हम इस समीकरण को पहले राइट साइड भेजेंगे, यहाँ से ही देख लीजिए three x minus six y plus two z बराबर के बाद माइनस ग्यारह, और आप यहाँ से आप ए का मान छाट लीजिएगा, बी का मान, सी का मान, डी का मान, ठीक है। जैसे यहाँ पर लिखेंगे ए का मान आपके पास तीन हो गया, बी का मान माइनस सिक्स हो गया, सी का मान दो हो गया और डी का मान माइनस ग्यारह हो गया। अब ये ए बी सी आपको इसमें मान रखना है, ठीक है। और यहाँ पर X one Y one Z one जो है, ये जो पॉइंट आपको नजर आ रहा, ये पॉइंट होगा एक्स वन, ये जो होगा वाई वन और ये जो होगा जेड वन, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना, इसमें मान बैठा देना। तो ए का मान देख लीजिए थ्री, एक्स वन का मान यहाँ पे दो प्लस बी का मान देखिए यहाँ पे माइनस सिक्स है तो आप लिखेंगे माइनस सिक्स गुने वाई वन का मान यहाँ से देख लीजिए तीन है तो तीन लिखेगा, प्लस सी, सी का मान देख लीजिए यहाँ पर दो है तो लिखेंगे दो गुना आ जेड वन के मान यहाँ पे चार है तो चार, और माइनस में माइनस तो आपके पास रहेगा, ये d है, d का मान माइनस ग्यारह तो इस बार आपको प्लस ग्यारह लिखना है, ठीक है, ऊपर में, और नीचा में आपको रूट अंडर लगा देना ए बी सी का स्क्वायर। तो ए का मान कितना है भाई, तीन का स्क्वायर, बी का मान माइनस सिक्स का स्क्वायर और सी का मान दो का स्क्वायर। इसी को सोल्व करिएगा तो आपका आंसर आएगा तीन दूनी छः, छह तिरी अठारह माइनस में अठारह और ये चार दूनी आठ प्लस में ग्यारह, और बटा में आप देख पा रहे होंगे रूट अंडर तीन के स्क्वायर नौ, छह के स्क्वायर छत्तीस और प्लस चार दो के स्क्वायर चार, ये रहा। अब आप बताइए कोई कटे उठेगा क्या, इसको थोड़ा सा जोड़ लीजिए, आ, ये दस आ जाएगा माइनस दस, यानी कि छः में से दस घटेगा तो माइनस चार, यानी कि ग्यारह में से चार घटाएंगे तो सात आएगा ऊपर में। और ये देख लीजिए थोड़ा सा, ये छत्तीस और चार चालीस और नौ उनचास, उनचास का वर्गमूल भी सात होता है, सात से सात कट जाएगा तो एक आएगा। एक बार फिर से जोड़ लीजिए, ग्यारह, ग्यारह आठ उन्नीस, उन्नीस और छः पच्चीस, पच्चीस में से अठारह घटाएंगे तो सात आएगा ना, सात, और नीचा में छत्तीस चार चालीस और उनचास के वर्गमूल सात, यानी कट कुट के एक आएगा, यानी इसका करेक्ट आंसर आपके पास एक यूनिट आना चाहिए। मतलब यूनिट कहने का मतलब इकाई, कितना उसका दूरी है, तो इकाई में नापते हैं ना, सेंटीमीटर मीटर ऐसे करके, तो आपको इस तरह से लिखना है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही था, पहला ऑप्शन ही आप लोगों का करेक्ट था। इसको हम इसलिए थोड़ा सा समय देके आपको बता दिए कि इस तरह के प्रश्न जो है अक्सर आप लोग के एग्जाम में पूछा जाएगा ही जाएगा। चलिए तो अगर आप लोग का आंसर सही कमेंट कर रहे हैं तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, अगर अभी तक नहीं किया है तो, और स्माइल करना तो आप लोग को बनता है। देखिए अगला सवाल आप लोग के सामने में ये रहा, तेरह नंबर सवाल आप लोगों से पूछा गया था। एक बार सवाल को पहले बढ़िया से आप लोग देख लीजिए कि the acute angle between the planes इतना एंड इतना, यानी कि तलो इतना तथा इतना के बीच का न्यून कोण बताना। न्यून कोण मतलब एक्यूट एंगल, सीधा समझिए दो प्लेन दिया हुआ है, ये दोनों के बीच आपको थीटा का मान बताना कि कितना होगा। तो ये सवाल तो हमें लगता है कि आप लोगों को पता होना चाहिए कि दो प्लेन के बीच एंगल कैसे निकालते हैं, कॉस थीटा बराबर। एक बार फॉर्मूला हम आपको लिख के बता देते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो, जल्दी से आप बता पाए। फॉर्मूला याद कीजिए, A one A two, B one B two, C one C two बटा रूट अंडर। आप लोग अपना अपना दिमाग भी लगाइएगा, हम आपको थोड़ा सा हिंट दे देते हैं ताकि आप जल्दी में बना पाए। फार्मूला ही मेन इस सब इस चैप्टर के लिए है ये, ठीक है। अब चलिए इस सवाल का आंसर आप लोगों को बस इसमें भर के बैठा देना है। आंसर देख लीजिए कितना आएगा, थोड़ा सा हम आपको मान बैठाते हैं। देखिए आपको यहाँ बता दें ये ए का मान है, यहाँ से बी वन सी वन ऐसे आपको निकाल देना है, ये A two B two C two ऐसे करके, ठीक है। तो ए वन का मान अगर आप जाएं तो आप छाट ही लीजिए, यहाँ पे हम लिख ही देते हैं। देखिए ए वन का मान दो है, बी वन का मान माइनस वन है, सी वन का मान एक है, ठीक है। ए टू का मान दूसरा में से one, B two, B two का मान भी वन और सी टू का मान टू है, है ना, ये टू। अब इसमें मान बैठा, बैठा दीजिए तो दो गुने एक प्लस देखिएगा बी वन बी टू तो माइनस है ना, तो माइनस वन गुने वन, सी वन का मान देख लीजिए कितना, एक गुने सी टू का मान दो है, और बटा में आपको रूट अंडर दोनों का कर देना है, तो दो का स्क्वायर प्लस माइनस वन का स्क्वायर फिर वन का स्क्वायर फिर रूट अंडर दूसरा वाला, तो वन के स्क्वायर वन के स्क्वायर प्लस टू के स्क्वायर। ये सब चीज़ तो आपको पता ही होगा, गुना दो माइनस एक प्लस में दो बटा में इस कितना आएगा, दो एक तीन, दो दो चार ना, स्क्वायर करेंगे तो चार एक पाँच एक छः यानी रूट छः, और ये कितना आएगा भाई, ये अभी रूट छः ही आएगा। ऊपर देख लीजिए दो में से एक घटेगा एक, यानी ये जोड़ देंगे एक दो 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 चार में से घटेगा तीन, ऊपर में तीन आया, नीचा में छः यानी काट कूट करेंगे तो एक बटा दो आया, ठीक है। तो आपको बता दें कॉस थीटा का मान जब एक आ जाए, जैसे कहने का मतलब कॉस थीटा का मान एक बटा दो आया, तो आप याद कीजिए कॉस कितना डिग्री का मान एक बटा दो होता है, तो ये होता है साइन तीस का मान एक बटा दो सुने थे तो कॉस साठ का मान होता है, ये सिक्सटी डिग्री का आपका आंसर आएगा, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल करेक्ट बता रहे थे। जो लोग ऑप्शन नंबर सी बता रहे थे उन लोगों का सही था, और आप लोगों को स्माइल करना तो बनता है। और हम आपको बता दें कि आज हम आपको टोटल पंद्रह को सवाल बताने वाले, पंद्रह को सवाल आप लोगों से सेंटअप एग्जाम में पूछा गया था दो हज़ार इक्कीस में, ठीक है। तो देखिए ये सवाल आप लोग के सामने में चौदहवां नंबर सवाल ये रहा आप लोग के स्क्रीन पर कि the direction cosine of the straight line drawn through the points इतना इतना, यानी बिंदु इतना तथा इतना से खींची जाने वाली सरल रेखा के दिक को जाय बताना। देखिए आपसे एक और सवाल उधर पूछा गया था दिक अनुपात, ऐसा ही दो पॉइंट्स दे लेता, यहाँ पर दिक अनुपात नहीं बल्कि दिक कोसाइन यानी दिक को ज्याय पूछ रहा है। तो दिक को ज्याय के लिए आपको पहले फॉर्मूला याद होना चाहिए, ठीक है।
तो देखिए सबसे पहले हम आपको थोड़ा सा फॉर्मूला, पहले तो आप डायरेक्शन को रेशियो निकाल लीजिए, X two minus X one, Y two minus Y one, Z two minus Z one, ऐसे करके, ठीक है। तो बाद वाला में से पहले वाला घटा लीजिए, तो घटाइएगा तो कितना कितना आएगा, या पहले वाला में से भी बाद वाला घटा सकते हैं, उसे कोई दिक्कत नहीं है, इसमें निगेटिव कोई भी मान नहीं है तो पहले वाला में से ही घटा लीजिए, अच्छा रहेगा। इसमें से घटा लीजिए तो दो उल्टा भी घटा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत, हम आपको बताए थे। तो दो में से एक घटाएंगे तो आप कितना ले, दो माइनस एक, तीन माइनस दो और चार माइनस चार, यानी कितना आएगा एक और एक और जीरो, ठीक है। ये आपके पास क्या आया, डायरेक्शन रेशियो आया। और आपको कोसाइन निकालने के लिए बताए थे रूट अंडर से भाग देना, A square plus B square plus C square, यानी कि कितना रूट दो से आपको समय भाग दे देना है। तो इसका जो डायरेक्शन कोसाइन होगा वो होगा एक बटे रूट दो, एक बटे रूट दो और कितना होगा जीरो के तो जीरो ही रहे, ठीक है। अगर यही चीज अगर आप चाहे तो माइनस में उलट यहाँ पर जो इस फॉर्मूला लगाते तो सब माइनस में आता है, जैसे minus one by two minus one by two zero है तो आप माइनस से गुना कर देते सब में, तो भी आपका आंसर यही आता है, यानी कि आपका ऑप्शन कौन सा था, ऑप्शन बी जो है वह करेक्ट, ठीक है। तो छोटा सा बात आप जरूर याद रखेंगे, कभी कभी इधर दोनों फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं, X one minus X two, Y one minus Y two और Z one minus Z two. याद रखिएगा ये जो डायरेक्शन रेशियो है ऑप्शन के हिसाब से आपको चेक करना है, ठीक है। माइनस ना रहे तो आप वह भी लगा सकते हैं, रहे तो आप ये लिख सकते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि दोनों ऑप्शन रहेगा, कोई एक ही सही होगा, ठीक। चलिए तो ये आपका ऑप्शन कौन सा सही था, बी नंबर सही था। आज के लास्ट सवाल पर डिस्कशन कर लेते हैं। इस सवाल का सभी लोग सही आंसर जरूर दीजिएगा, क्योंकि आपको हम बता दें ये एक छोटा सा सवाल है जो आप क्लास इलेवेंथ में भी जरूर सीखे होंगे। आज हम लोग लास्ट पंद्रह को सवाल देखेंगे। और the distance between the two points इतना और इतना इज, यानी कि दो बिंदु इतना और इतना के बीच की दूरी आपको बताना है। और ये क्लास इलेवेंथ में भी पढ़े होंगे, क्लास टेंथ में भी आप दो गो बिंदु वाला तो पढ़े ही होंगे, बस जेड एक्सिस बढ़ा दीजिए बस। आपको फॉर्मूला एक बार याद होना चाहिए, रूट अंडर करके बाद वाला में से पहले वाला ऐसे घटा सकते हैं, या पहले वाला में से बाद वाला घटा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। X one minus X two का square, Y one minus Y two का square, Z one minus Z two का स्क्वायर, ये वाला फॉर्मूला, ठीक है। अब आप बताइए पांच में से दो घटाएंगे, डायरेक्ट लिखते हैं चाहे लिख देते हैं पांच माइनस दो का स्क्वायर, सात माइनस तीन का स्क्वायर, और जेड वन नौ है माइनस तीन है तो यहाँ पे प्लस तीन का स्क्वायर हो जाएगा। बताइए कितना आएगा भाई, पांच में से दो गया तीन का स्क्वायर, चार के स्क्वायर और नौ तीन बारह के स्क्वायर, कितना आएगा ये जोड़ेंगे तो नौ प्लस सोलह और प्लस में एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और ये सोलह हो जाएगा आप पचास साठ, एक सौ उनहत्तर आएगा। तो एक सौ उनहत्तर का तो आप लोग वर्गमूल जानते ही हैं कि तेरह होता है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो है वह करेक्ट, ठीक है। तो इस तरह से हमने आपको पंद्रह को सवाल ये दो हज़ार इक्कीस में सेंटअप एग्जाम का था। अगर आप आसपास में देखेंगे, किसी से मांग लीजिएगा क्वेश्चन तो आपको देखने को मिल जाएगा, सारे क्वेश्चन आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग कमेंट करके हमें यह बता दीजिएगा कि कितने लोगों का आंसर जो है वो पंद्रह में पंद्रह सही हुआ है, ठीक है। और अगर आप पंद्रह में पंद्रह नहीं सही किए हैं तो कितना सही किए हैं यह भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो ज़रूर लाइक करिए, क्योंकि आप लोगों के लिए वीडियो हम इंपॉर्टेंट लेकर आते रहते हैं। और हाँ, ये स्पेशल टाइप का वीडियो हम इसलिए बताते हैं कि, कि आपको ये पता चल सके कि 3D में आप कैसा है, स्ट्रांग है या वीक है या क्या है।
तो आपको आइडिया अच्छा से लगेगा। फिर हम आपको नेक्स्ट में हर एक टॉपिक बाय टॉपिक आपको chapter by chapter objective question करवा दूंगा, उसके लिए आप निश्चिंत रहें। और जो है अभी आपको थोड़ा सा ये प्रोबेबिलिटी चैप्टर हम कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद हम आपको फिर प्रैक्टिस सेशन लेकर आएंगे यूट्यूब पर, बस आपको बने रहना है, ठीक है। तो चलिए आज के हमको यहीं समाप्त कर देते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।